So hey guys, welcome back to another video. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम श्री राम जी के इस पोर्ट्रेट को ड्रॉ करने वाले हैं। एक्चुअली इसका आउटलाइन tutorial पहले मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, जिन्होंने भी नहीं देखा है वो जल्दी से जाके देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज के इस वीडियो में जो भी फेस वाला पार्ट है वो किस तरह से ड्रॉ करना है वो स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस पोर्ट्रेट को ड्रॉ करने के लिए मैं डॉम्स के ऑयल पेस्टल कलर्स का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि मुझे पच्चीस शेड्स में देखने को मिल रहा है यहाँ पे। तो ये मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ, तो देखेंगे किस तरह से रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। तो फेस पे रेफरेंस मैं अच्छे से ऑब्जर्व करके जो भी डार्क टोन्स है उससे मैं स्टार्ट करूँगा। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा वॉलेट कलर का यूज़ करना होगा। तो डार्क टोन्स को शेड करने के लिए सबसे सबसे बेसिक लेयर को अप्लाई करने के लिए मैं वॉलेट कलर का यूज़ कर रहा हूँ। तो जहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा डार्क वैल्यूज़ लग रहे हैं वहाँ पे मैं काफ़ी प्रेशर का अप्लाई कर रहा हूँ। और जहाँ पे भी काफ़ी हाईलाइट एरियाज़ है या फिर हम कह सकते हैं जो भी लाइट एरियाज़ है उसको स्किप करके मैं शेडिंग कर रहा हूँ। और जहाँ पे भी बहुत ही ज़्यादा लाइट एरियाज़ है वहाँ पे हम वाइट कलर का अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले डार्क टोन को अप्लाई कर लेने के बाद उसके ऊपर से मैं पर्शियन ब्लू कलर का अप्लाई कर रहा हूँ, because यहाँ पे मुझे रेफरेंस में थोड़ा सा ब्लू स्टोन देखने को मिल रहा है। तो डार्क टोन्स और डार्क डेप्थ के जगह पे हमें उस कलर को अच्छे से यूज़ करना है। तो बस आप देखो मैं किस तरह से शेडिंग कर रहा हूँ। तो बेसिक लेयर की शेडिंग कंप्लीट हो जाने के बाद जो भी रिमेनिंग एरियाज है उसे हमें अच्छे से वाइट कलर से फिल कर देना है। और ध्यान रखना है ऑयल पेस्टल मीडियम में बिल्कुल भी जगह मत छोड़ देना, अच्छे से कलर को फिल करना, वरना आपकी ब्लेंडिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पे सबसे पार्ट सारे पार्ट्स अच्छे से फिलअप कर लेने के बाद आइज़ वाले पार्ट्स में जो भी डिटेल्स है, जो कि काफ़ी बारीक से डिटेल्स है, उसे अच्छे से मैं फिलअप कर रहा हूँ वाइट कलर से। अब उसके बाद हम ब्लेंडिंग करेंगे। तो ब्लेंडिंग करने के लिए हमें ईयरबड्स का यूज़ करना है और ईयरबड्स के ऊपर जिस कलर से हमने शेडिंग की थी उस कलर्स को अच्छे से घिस लेना है कुछ इस तरीके से। और उसके बाद हम सर्कुलर मोशन में अच्छे से टाइम देके हमें ब्लेंडिंग करनी है। तो बस अब देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ। और लाइट एरियाज़ में अलग ईयरबड्स का यूज़ करना और डार्क एरियाज़ में अलग ईयरबड्स का, इससे हमें काफ़ी अच्छे से इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। ब्लेंडिंग के टाइम पे जो भी चिन वाला पार्ट है उसमें मैंने थोड़ा सा येलो कलर का यूज़ किया है, तो उसे अच्छे से ब्लेंड करने के लिए मैंने अलग ईयरबड्स का यूज़ किया है। उसी ईयरबड्स का यूज़ मत कर देना, वरना वो येलो कलर अच्छे से नहीं उठ पाएगा। ओके, तो ब्लेंडिंग कंप्लीट होने के बाद जो भी रिमेनिंग पार्ट है जैसे कि हेयर्स या फिर नीचे नेक वाला पार्ट, उसे मैं अच्छे से शेडिंग कर रहा हूँ। अब इन कंपेयर टू फेस हमें वो काफ़ी ज़्यादा डार्क नज़र आ रहा है, तो उसमें मैं थोड़ा सा डार्क कलर का यूज़ कर रहा हूँ। और फेस में भी मैंने थोड़ा सा ब्लैक कलर से शेडिंग किया है, जहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा डार्क वैल्यूज़ दिखाई दे रहे हैं। और जो भी रिमेनिंग पार्ट है जहाँ पे हमें डार्क वैल्यूज़ फेस में चाहिए उसे मैं चारकोल पेंसिल की मदद से किस तरह से करना है वो वीडियो में आगे बताऊँगा। तो अब हेयर्स वाले पार्ट में मैंने सबसे पहले वॉयलेट कलर से अच्छे से शेडिंग की थी और ये डार्क पार्ट है तो मैंने काफ़ी ज़्यादा प्रेशर का अप्लाई करके यहाँ पे शेडिंग किया। और उसके ऊपर से हमें थोड़ा सा लाइट यानी कि पर्पल कलर का यूज़ करके अच्छे से दोनों लेयर्स को अच्छे से मैच कर लेना है। और ईयरबड्स की मदद से जिस तरह से हमने फेस को ब्लेंड किया था सेम उसी तरीके से करना है। उसके ऊपर से आप ब्लैक कलर का अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड कर लेना। और जो भी हेयर्स के स्ट्रोक्स है वो अच्छे से रेफरेंस के अकॉर्डिंग ऑब्जर्व करके ड्रॉ कर लो।
तो बस देखो मैं किस तरह से यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, तो अभी ब्लेंडिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब फेस में डिटेलिंग्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो वो हम सबसे पहले देंगे। तो डिटेलिंग्स को ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे सॉफ्ट चारकोल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि कैमलिन के सॉफ्ट चारकोल पेंसिल है। और अगर आपके पास चारकोल पेंसिल नहीं है तो आप थोड़े से बड़े ग्रेड्स की यानी कि डार्क पेंसिल का यूज़ करके भी कर सकते हो। यहाँ पे चारकोल पेंसिल की मदद से आइज़ के डिटेल्स, आईब्रोज यानी कि जो भी डार्केस्ट एरियाज थे काफ़ी हाईलाइटेड, उसे वो छोड़ के जो भी डार्क पार्ट्स है उसे ऐसे से डिटेल में मैं ड्रॉ कर लूँगा। तो आगे बस देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ और रेफरेंस इमेज आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगी। और जिन लोगों को भी ये drawing ड्रॉ करना है इसके रेफरेंस इमेज ग्रिड के साथ मेरे डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेकआउट करो और डाउनलोड करके ड्रॉ करने का ट्राई करना। चलो तो आप बस देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ। अच्छा, तो अब जो भी ज्वेलरीज वाला पार्ट है उसकी तरफ आएंगे और तिलक वाले पार्ट में मैंने रेड कलर का मोस्टली यूज़ किया है। तो उसके बाद जो भी डिटेलिंग पार्ट है उसे अच्छे से हाईलाइट करने के लिए हम स्क्रैचिंग टेक्निक का यूज़ करेंगे। उसके लिए मेनली दो मटेरियल्स होते हैं। जब आपके पास डोम्स के ऑयल पेस्टल होते हैं तो उसमें एक टूल मिलता है स्क्रैचिंग टूल, जिससे आप काफ़ी अच्छे से स्क्रैच कर सकते हो। लेकिन मैं यूजुअली सीजर का यूज़ करता हूँ तो मैं उसी का यूज़ करूँगा। तो जो भी हाईलाइटेड पार्ट्स है उसको देखो मैं किस तरह से स्क्रैच करके हाईलाइट कर रहा हूँ। ओके, तो स्क्रैचिंग कंप्लीट होने के बाद जो भी मेन डॉट्स होते हैं जो कि काफ़ी हाईलाइटिंग पार्ट है या फिर जो भी तिलक या फिर जो भी ज्वेलरी को हाईलाइट करने वाला पार्ट है उसके लिए मैं यहाँ पे वाइट एक्रेलिक पेंट का यूज़ कर रहा हूँ। अब तिलक में अगर आपके पास वाइट एक्रेलिक पेंट नहीं है तो आप पोस्टर कलर का भी यूज़ कर सकते हो। अच्छे से देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ, आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तब फेस पे सबसे डिटेलिंग कंप्लीट हो जाने के बाद सारी चीज़ें डिटेल में ड्रॉ होने के बाद ज्वेलरी पार्ट्स को भी अच्छे से ड्रॉ कर लेना है। और फिनिशिंग टच के लिए बस आप देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ और जो भी डिटेलिंग्स आपको रेफरेंस में ऑब्जर्व करके देखने को मिल रही है वो आप करना, जो भी चेंजेस आपको करने हैं वो भी आप अच्छे से कर सकते हो। तो आप बस देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ। सो फाइनली हमारा फेस वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है एंड I hope आपको ये पसंद आया होगा और अच्छे से समझ में भी आया होगा किस तरह से मैंने ड्रॉ किया है। सो I hope आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी इसके सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए be practicing, be improved and thank you so much for watching this video. Bye bye.